हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आप ही के चैनल Traders Zone में। आज हम बात करने वाले हैं trident के बारे में। दो बहुत ही latest news निकल कर आए हैं फ्रेंड्स, जो कि हम एक एक कर कर डिस्कस करेंगे आज वीडियो में। और मुझे लगता है इस महीने ये 15 से 20% का रिटर्न देगा। किस लिए कह रहा हूँ वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। कई दिन से टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज पर काफ़ी प्रेशर देखने को मिल रहा था, क्योंकि सरकार ने 5% से जीएसटी बढ़ाकर 12% कर दिया था। उससे रिलेटेड भी एक latest news निकल कर आई है, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे और डिटेल में एनालाइज करेंगे क्वार्टरली रिजल्ट कैसा होने वाला है। अगर आप trident के शेयर होल्ड करते हैं या बाय करने के लिए सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, एंड तक बने रहिए। उससे पहले एक रिमाइंडर देना चाहता हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको इसी तरह की latest news और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिले। चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं एक डिस्क्लेमर के साथ। सबसे पहले हम इसका परफॉर्मेंस देख लेते हैं। इसने क्लोजिंग दी है फिफ्टी थ्री रुपीज़ नाइन्टी पैसे पर। अगर हम परसेंटेज में देखें तो 1.03% की एक ठीक ठाक तेज़ी देखने को मिली। ये ओपन हुआ था फिफ्टी फोर रुपीज़ ट्वेंटी पैसे पर, ये हाई लगा फिफ्टी फोर रुपीज़ फोर्टी फाइव पैसे और ये लो लगा फिफ्टी थ्री रुपीज़ फिफ्टी पैसे। आज एक रेंज में चल रहा था trident का शेयर, सिर्फ एक रुपये का मूवमेंट देखने को मिला। चलिए अब हम एनएसई पर भी देख लेते हैं कैसा कारोबार था। 29 नवंबर 2021 को इसने अपना हाई लगाया था फिफ्टी नाइन रुपीज़ नाइन्टी पैसे। उसके बाद जो गिरावट हुई है फ्रेंड्स, दोबारा से उस लेवल पर पहुंच नहीं पाया है trident, लेकिन लगातार कोशिश कर रहा है और मुझे लगता है कि इस महीने ये अपना 52 वीक हाई भी ब्रेक करता हुआ दिख सकता है। किस लिए मैं कह रहा हूँ वो भी हम आगे बात करेंगे फ्रेंड्स। आप यहाँ देख सकते हैं क्वांटिटी ट्रेडेड है one crore thirty two lakhs thirteen thousand की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है सिक्सटी नाइन लैक्स ट्वेल्व थाउजेंड की। परसेंटेज में देखें तो 52.32% की डिलीवरी उठाई गई है। चलिए बीएसई पर भी देख लेते हैं। यहाँ क्वांटिटी ट्रेडेड है twenty seven lakhs fifty two thousand की क्वांटिटी ट्रेड हुई है और सेवनटीन लैक्स वन थाउजेंड की डिलीवरी उठाई गई है। परसेंटेज में देखें तो 61.81% की डिलीवरी उठाई गई है। एनएसई और बीएसई पर बहुत ही अच्छी मात्रा में डिलीवरी उठाई गई है, जो कि एक पॉजिटिव इंडिकेशन है, लेकिन वॉल्यूम में गिरावट देखने को मिल रही है। चलिए अब हम वॉल्यूम एनालिसिस भी कर लेते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं वन मंथ का एवरेज है थ्री करोड़, वन वीक का एवरेज टू करोड़, फ्राइडे इसमें फाइव करोड़ का वॉल्यूम था और आज टू करोड़ का वॉल्यूम। अभी सभी को बेसब्री से इंतज़ार है क्वार्टरली रिजल्ट का और देखना है मीटिंग में किस तरह के डिसीजन लिए जाते हैं मैनेजमेंट के द्वारा। ये एक हाई पोटेंशियल शेयर है जिसमें आप इन्वेस्टेड रह सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए या लॉन्ग टर्म के लिए। चलिए अब हम प्राइस रिटर्न प्रोफाइल भी देख लेते हैं। यहाँ वन ईयर में इसने 439.98% का रिटर्न दिया है।
सिक्स मंथ्स में 226.3 परसेंट का रिटर्न दिया है। थ्री मंथ्स में 90.54 परसेंट का रिटर्न दिया है और पिछले वन मंथ में 2.6 परसेंट का रिटर्न दिया है। 14 डेज़ में आपको माइनस टू पॉइंट सेवन थ्री परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया है और पिछले सात दिन में 2.4 परसेंट का रिटर्न दिया है। लगातार ये पर्टिकुलर शेयर अपने शेयर होल्डर्स को पॉजिटिव रिटर्न देता हुआ आ रहा है और कई एनालिस्ट का मानना है कि इसमें बहुत ही अच्छा पोटेंशियल है और ये हंड्रेड के पार भी जाता हुआ दिख सकता है। चलिए अब हम देख लेते हैं क्या न्यूज़ निकल कर आई है। यहाँ आप देख सकते हैं trident ने अपना इनसाइड trading का विंडो बंद कर दिया है। उन्होंने अपनी इनसाइड trading बंद कर दी है क्योंकि आपको तो पता ही है, कंपनी के मैनेजमेंट को पता रहता है कि यहाँ कंपनी प्रॉफिट पोस्ट करने वाली है या लॉस। उसे कंसिडर करते हुए किसी बड़ी मैनिपुलेशन को रोकने के लिए SEBI ने ये रेगुलेशन लेके आया है 2015 में। उसके अनुसार trident ने अपना इंटरनल trading बंद कर दिया है और ये अपना क्वार्टरली रिजल्ट जल्द ही डिक्लेयर करने वाले हैं। उसके बारे में कोई भी तारीख निकल कर आती है तो हम अपने चैनल पर अपडेट करेंगे फ्रेंड्स। चलिए अब हम इनका इनकम स्टेटमेंट देख लेते हैं, पिछले क्वार्टर कैसा परफॉर्मेंस था। यहाँ आप देख सकते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स एक ज़बरदस्त जंप देखने को मिला था जो कि 313.98 करोड़ है और नेट इनकम भी निकल कर आया था 234.59 करोड़। आप यहाँ देख सकते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर काफ़ी ग्रोथ दर्शाई है trident ने और उनका बिजनेस भी काफ़ी एक्सपैंड हुआ है इस क्वार्टर। और रिसेंट पास्ट में इन्होंने अपना डिटर्जेंट भी मार्केट में लॉन्च किया है फ्रेंड्स। क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनके प्रॉफिट में एक बड़ी बढ़त देखने को मिल रही है और मुझे लगता है कि इस क्वार्टर भी एक अच्छा प्रॉफिट पोस्ट करेगा trident. उसे कंसिडर करते हुए आपको होल्ड करके चलना चाहिए। चलिए अब हम शेयर होल्डर पैटर्न भी देख लेते हैं। यहाँ प्रमोटर की होल्डिंग है 73.02 परसेंट। ये एक बड़ा परसेंटेज है प्रमोटर के पास। इससे हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि शेयर होल्डर्स सेफ है। म्यूचुअल फंड कंपनीज के पास है 0.01 परसेंट, एफ I Is के पास 2.14 परसेंट है, रिटेलर और अदर्स के पास है 24.83 परसेंट। चलिए अब हम डिविडेंड भी देख लेते हैं, किस तरह का डिविडेंड दिया है trident ने अपने शेयर होल्डर्स को। लगातार ये अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देता हुआ आ रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं 2021 में मई 25 2021 को 36 परसेंट का डिविडेंड दिया है और अक्टूबर 28 2021 को भी 36 परसेंट का डिविडेंड दिया है trident ने। लगातार ये अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देते हुए आ रहे हैं। मैं ये पर्टिकुलर शेयर में इन्वेस्ट करने के लिए जब से कह रहा हूँ जब ये ट्वेंटी रुपीज़ पर था।
जिन लोगों ने ट्वेंटी रुपीज़ पर इन्वेस्ट करके रख लिया और अभी भी उनके पोर्टफोलियो में है तो मुझे लगता है कि उन्हें एक बहुत ही अच्छा प्रॉफिट दिखा रहा होगा। चलिए अब हम न्यूज़ देख लेते हैं क्या निकल कर आई है। यहाँ आप देख सकते हैं textile share rally on improved outlook, Sangam Vardhman hit new heights. जब से टेक्सटाइल का जीएसटी डिफर हो चुका है तब से तब से टेक्सटाइल शेयर्स में काफ़ी रैली देखने को मिल रही है। अगर आप यहाँ देखें, according to rating agency CRISIL, the domestic textile industry is firmly on course to recover in fiscal 2022 on the back of reopening of business, educational institution and retail outlets. CRISIL एक रेटिंग एजेंसी है, उन्होंने कहा है टेक्सटाइल इंडस्ट्री में एक बड़ा जंप देखने को मिल सकता है 2022 में, क्योंकि पिछले दो साल से तो आपने देखा ही है कोविड के चलते स्कूल्स बंद थे और कई बिजनेसेस उतना अच्छे से चल नहीं पा रहे थे, लेकिन अभी काफ़ी ग्रोथ देखने को मिल रहा है और स्कूल्स भी रीओपन हो चुके हैं। उसे कंसिडर करते हुए क्रिसल, जो कि एक रेटिंग एजेंसी है, उन्होंने कहा है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री में एक बड़ा जंप देखने को मिल सकता है। अगर आप trident के शेयर होल्ड करते हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप होल्ड करके चलिए। इस क्वार्टर दोबारा से प्रॉफिट पोस्ट करने वाला है trident, और अगर ये प्रॉफिट पोस्ट करेगा तो आपको तो पता ही है अपर सर्किट पर अपर सर्किट लगाता हुआ दिखेगा trident. अगर आपके पास trident के शेयर है और आपको अच्छा प्रॉफिट दिखा रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको इसमें से अभी एग्जिट नहीं होना है फ्रेंड्स, इसे होल्ड करके चलना होगा। मार्केट अभी रैली दिखाती हुई दिख सकती है क्योंकि क्वार्टरली रिजल्ट पोस्ट करने वाले हैं कंपनीज। फ्रेंड्स, ये तो मेरे व्यूज़ थे। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस लेकर इन्वेस्ट कीजिए। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो इसे लाइक कर कर एनकरेज करिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको इसी तरह की latest news और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिले।